दीन दयाल विरदु संभारी हरहु नाथु ममसं कटु हारी कत सिख देई हमहि कुमाई कालु करब केही करबलु माई रामध छाडि कुसल केही आजू जेही जने सुदेही जुग राजू हयों कवसी लही बिधियती दाहिन देखत करब रहत उर्नाद। देख हम कस न जाए सब सोभा जो अब लोगी मोर मर छोभा। उतु देश न सोचु तुहारे जानके हम पसनाव हमारे नीद बहुत प्रिय सेज तुराई लखाउ न बूब का पठच तुराई सुनि प्रिय बच न मली न मनु जानी चीरानी यब रहु अर्गानी पुनियस कबहु कहसी घर भोरी कवध हरी जीव कढ़ावं तोरी नीन दयाल विरदु संभारी अरह नातु ममसंखत आरी काने खोरे कूबरे कुटिल कुचाली जानी दिय बिसेश तुनि जेरी कही धर्ग मादु मुस्कानी नीन दयाल विरदु संभारी अरह नातु ममसंखत हारी प्रियबादी निसिकु दिन ही उतोही सपने उतो परको नमोही सुधिन सुमंगल दालकु सोई तोर कहा पुर्जेहिर नहोई जेव स्वानि सेवक लगु भाई यह दिल करपु लरी थी सुखाई राम तिलकु जों साचे मुकाली देर मागु मन हावत आली कौसल्यासम सब महतारी दामई सहज सुहार प्यारी मुपर करही सुने किसेशी मैं करी प्रीथी परीचाई जों बिधी जनव देई करी छोहू जोहु रामसिया पूत पुतोहू प्रान पे अधिक राहू प्रिया मोरे दिलके छों पसतोरे दीन दयाल विरदू संभारी हरहू नात्म मख संकत्भारी हरत समद तोहि सत्य कहू परिहरित पट दूराओ हराशा समय पिसमव करसी कारन हो दिन सुनाओ दीन दयाल विरदू संभारी हरहू नात्म मख संकत्भारी अर्थात वह कहने लगी हे माई हमें कोई क्यों सीख देगा और मैं किसका बल पाकर गाल करूँगी यानि बढ़ बढ़ कर बोलूँगी राम चंद्र को छोड़ कर आज और किसकी कुशल है जिन्हें राजा युवराज पद दे रहे हैं आज कौसल्या को विधाता बहुत ही दाहिने यानि अनुकूल हुए हैं यह देखकर उनके हृदय में गर्व समाता नहीं तुम स्वयम जाकर सब शोभा क्यों नहीं देख लेती जिसे देखकर मेरे मन में शोभ हुआ है तुम्हारा पुत्र परदेश में हैं तुम्हें कुछ सोच नहीं जानती हो कि स्वामी हमारे वश में हैं तुम्हें तो तोसक पलंग पर पड़े पड़े नींद लेना ही बहुत प्यारा लगता है राजा की कपट भरी चतुराई तुम नहीं देखती मंथरा की प्रियव अचन सुनकर किंतु उसको मन की मैली जानकर रानी जुप कर यानि डाट कर बोली बस अब चुप रह घर फोड़ी कही की जो फिर कभी ऐसा कहा तो तेरी जीब पकर कर निकल वा लूँगी कानों लंगडों और कुबडों को कुटिल और कुचाली जानना चाहिए उन में भी स्त्री और खासकर दासी इतना कह कर भरत जी की माता कह कई मुस्कुरा दी और फिर बोली हे प्रियव अचन कहने वाली मंथरा मैंने तुझको यह सीख दी है शिक्षा के लिए इतनी बात कह ही है मुझे तुझ पर स्वपन में भी क्रोध नहीं है सुन्दर मंगल डायक शुब दिन वही होगा जिस दिन तेरा कहना सत्य होगा अर्थात श्री राम जी का राज्य तिलक होगा बड़ा भाई स्वामी और चोटा भाई सेवक होता है यह सूर्य मंच की सुहावनी रीती ह है यदि सच मुझ कल ही श्री राम का तिलक है तो हे सखी तेरे मन को अच्छी लगे वही वस्तु मांग ले मैं दूंगी राम को सहज स्वभाव से सब माताएं कोसल्या के समान ही प्यारी हैं मुझ पर तो वे विशेश प्रेम करते हैं मैंने उनकी प्रीती की परिक्षा करके देख ली है जो विधाता कृपा करके जन्म दें तो यह भी दें कि श्री राम चंद्र पुत्र और सीता बहु हो श्री राम मुझे प्राणों से भी अधिक प्रिय है उनकी तिलक की बात सुनकर तुझे शोभ कैसा तुझे भरत की सोगंद है चल कपट छोड़ कर सच सच कह तो हर्ष के समय विशाद कर रही है मुझे इसका कारण सुना इस एपिसोड में इतना ही आगे की कदा सुनने के लिए कृपया मेरे यूट्यूब चानल को जरूर सब्सक्राइब करें जैस या राम